वस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स, आबुलेन, मेरत दबंगो की गुंडागर्दी रुकने का नाम नहीं ले रही है जिसका शिकार अकसर महिलाए हो जाती है आए दिन शहर में लड़कियों के साथ छेड़ चाड़ और अभधरता के मामले सामने आते हैं हाल ही में नोचंदी थाने का एक मामला सामने आया है जहां एक लड़की के घर में घुसकर दबंगो ने छेड़ चाड़ और मार पीट की साथ ही बलातकार का भी प्रियास किया पीडिता की मा बीच बचाओ करने के लिए आई तो उसकी भी दबंगो ने बुरी तरह से पिटाई की इसी दोरान लड़की के पिता घर पहुँचे तो उन पर भी हमला बोला गया उसके बाद दोनों आरोपी मौके से फरार हो गए आपको बता दें कि दोनों आरोपी शैलेंदर और जोनी भाई हैं और राजनीतिक दलों के सपोर्ट पर ही गुंडागर्दी करते हैं पुलिस भी इनकी मदद करती है जिसके चलते F.I.R. और मेडिकल की कोपी अभी तक पीडित परिवार को नहीं मिल सकी है ऐसे में पीडित परिवार नयाय की गुहार किसके सामने लगाए पीडित परिवार को आरोपी धमकी देते हैं और अपने संबंद सपानेता अतुल परधान से बताते हैं आए जानते हैं क्या कहना है पीडित आका पर आप पापा के साथ कहा सुनी हो गई थी तो बहर तो पापा पर हम लग पर लगाए करी उसके बाद कोई थानी घर में घर आ गए पर आप पर अब दरती हैं हाँ मेरे कोचिंग जाना बंद हो गया है वह उन्होंने धंकी दी हुई है कि अगर ज्यादा उपर गई अगर कम्ट्रेंट लेके तो फिर देख लिए आगे क्या होगा अका पुलिस को किसका दपना ने तर्म्री पे जाना चोड़ प्याद कि हां मेरे सब बंद हो चुका है सीचकर में उसे सपोर्ट मिलियु ये राजनीति पॉलिटिकल में रहता हो अतुल प्रधान की सपोर्ट इस खबर में बस इतना ही देखते रही है फस्ट बाइट डॉट टीवी कि बाइब आप